मैं बहुत पहले से ये मूवी देखना चाहता था क्योंकि ये 2017 में आ गई थी, बट मुझे मौका नहीं मिल पाया इस मूवी को देखने का, क्योंकि ये मूवी जो बेस्ड है वो डेमोक्रेसी वर्सेस कम्युनिज्म, एक तरीके से इन चीज़ों के ऊपर बेस्ड है। और ये मूवी एक ऐसा चेहरा कम्युनिज्म का आपके सामने मतलब रिप्रेजेंट करता है कि आपको कम्युनिज्म से नफरत हो जाएगी। नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में मैं बात करूंगा first they kill my father movie के बारे में जो 2017 के अंदर आई थी, और ये मूवी अभी फ़िलहाल नेटफ्लिक्स पर अवेलेबल है, आप चाहें वहां पर देख सकते हैं। हाँ, ये इंग्लिश में, बट don't worry, इसके अंदर ज़्यादा जो है वो डायलॉग या ज़्यादा जो है वो बातें नहीं है, मतलब इसमें कन्वर्सेशन बहुत कम है। ज़्यादातर इसमें आ, कैसे लोगों को मारा गया, कम्युनिज्म का एक रूप जो है वो इसके अंदर दिखाने की कोशिश की गई है। और इसके अंदर सबटाइटल भी है, ऐसा नहीं है कि आप लोगों को कुछ समझ नहीं आएगा, पढ़े लिखे हो आसानी से चीज़ें समझ आ जाएंगी। और इसे डायरेक्ट किया एंजेलिना जोली ने। अब इस मूवी की कहानी पर जाने से पहले मैं आप लोगों को इसकी हिस्ट्री के बारे में बताना चाहूँगा, ताकि आप लोगों को इसकी जो कहानी है, ये मूवी है, वो अच्छे से समझ आ जाए। ये दो देश हैं, कंबोडिया और वियतनाम, दोनों दोनों देश जो हैं वो बॉर्डर शेयर करते हैं, और दोनों देशों के बीच में लड़ाई इस बात की है कि देश में डेमोक्रेसी आएगी या कम्युनिज्म आएगा। वहीं बात करें, अमेरिका जो है वो अपने सैनिक वियतनाम में भेज चुका है, बमबारी स्टार्ट कर दी है, और वो चाहता है कि इन दोनों देश में जो है वो डेमोक्रेसी आए, क्योंकि वो डेमोक्रेसी को सपोर्ट कर रहे हैं। और वहीं यूएसएसआर इन दोनों देश में चाहता है कि कम्युनिज्म आए। तो ये इन दोनों देशों के बीच में लड़ाई चल रही है, बट अमेरिका अपने इस लक्ष्य में कामयाब नहीं हो पाता और कुछ टाइम बाद वो अपने सैनिकों को वापस बुला लेता है अपने देश में। अब वो अमेरिका अपने सैनिकों को किस कारण वो वापस बुलाता है, अब देखो यार मुझे उसके ऊपर बात नहीं करनी है, क्योंकि मेन फोकस यहाँ पे है जो कंबोडिया के अंदर जो लड़ाई चल रही थी वहाँ पर कम्युनिज्म आता है। 1975 में जब जब ये अमेरिका के सैनिक वापस चले जाते हैं तो एक Khmer Rouge नाम की एक फौज जो है वो कंबोडिया में आती है, वो कंबोडिया की होती है, और उसका जो मेन लीडर उसको बनाया होता है एक पोल पाट नाम के एक आदमी ने बनाया होता है, जो एक फार कम्युनिस्ट इंसान है। वो अपनी एक आइडियोलॉजी लेकर इस देश में मतलब ये चाहते हैं कि सभी ये जितने ये देश के लोग हैं, कंबोडिया के जो देश के लोग हैं, वो एक उनको वो एक नई शिक्षा दे, एक नई शिक्षा के दौरान उनको वेस्टर्न कल्चर से दूर रखे, और वो चाहता है कि सभी के सभी लोग इक्वल रहें, कोई भी मतलब कोई गरीब कोई अमीर नहीं रहेगा, और सब लोगों को इतना फार कम्युनिस्ट इंसान है ये। इसने सेना भेजकर 1975 में सभी मतलब शहरों में से सभी लोगों को वहाँ से निकलवाया, जंगलों में लेके गया और उनसे दिन रात वहाँ काम करवाया। बस उनका काम क्या होता था कि भी फसल मतलब फसल के ऊपर उनको सारा खेतों में काम करवाना, सोते फिर उनको काम करवाते और लिमिटेड उनको खाना देना, और इतने मतलब इतने इंटॉलरेंट थे ये कि अगर इनके सामने कोई अपनी थोड़ी सी भी अगर बहस भी कर ले, थोड़ी सी ऊंची नज़रों में अगर नज़र उठाकर भी इनके सामने देख ले तो ये उनको सीधे गोली मार देते थे। अब काफ़ी सारे सोच रहे होंगे कम्युनिज्म होता क्या है। देखो यार, कम्युनिज्म के बारे में मैं आपको बताऊं तो हिंदी में मतलब होता है साम्यवाद, जिसका अर्थ होता है कि यहाँ सब लोग बराबर होंगे। फॉर एग्जाम्पल, अगर मैं हमारे देश में अगर कम्युनिज्म हो, वैसे ऐसा दिन कभी ना आए, अगर हमारे देश में कम्युनिज्म या जो यूएसएसआर के अंदर जो कम्युनिज्म था उसके अकॉर्डिंग क्या होता है कि अगर मैं साठ हज़ार कमा रहा हूँ, अगर मेरा पड़ोसी कुछ भी नहीं कमा रहा, तो मेरे जो साठ हज़ार रुपये कमाए हुए हैं वो इक्वली बटेंगे उस पड़ोसी में भी। तो ये कम्युनिज्म होता है। अब सुनने में काफ़ी लोगों को बहुत अच्छा लगेगा कि हाँ यार सब में इक्वली बट रहा है, कोई गरीब नहीं कोई अमीर नहीं, बट एक बार ज़रा इसका प्रैक्टिकली होकर इसका परिणाम सोचो कितने भयानक हो सकते हैं। कोई भी इनोवेट, कोई भी नई चीज़ इनोवेशन नहीं होगी यहाँ पर, सभी लोग आलसी हो जाएंगे। अरे यार जब मेरे साठ हज़ार कमाए हुए, मैं मेहनत से साठ हज़ार कमा कर ला रहा हूँ और वो सब लोगों में बट रहे हैं, तो मैं कल को क्यों काम करूँगा यार, मैं काम करना छोड़ दूंगा। तो इससे सब लोग आलसी हो जाएंगे, शराब पीने लग जाएंगे। और ये चीज़ मैंने आपको बस ऊपरी तौर पर बताई है, अगर आपको इसका गहरा मतलब जानना है, देखो कम्युनिज्म का मतलब तो बहुत एक व्यापक शब्द है, कोई ये नहीं कि मैंने थोड़ा सा बता दिया तो आप लोगों को चीज़ें समझ आ जाएंगी, बट हाँ बेसिक मैंने बताया कि इसका मतलब क्या होता है, इससे चीज़ें आप और अच्छे से डेवलप कर पाएंगे। और इसको और अच्छे से जानना है तो ये मूवी जाकर देखो। इस मूवी में दिखाया गया है कि 1975 से लेकर 1978 तक इनका कम्युनिस्ट का ही राज रहता है, ये लोगों को मारते हैं और इसका ये Khmer Rouge नाम से जो इसकी सेना होती है, ये जो फौज होती है, इसका दूसरा नाम होता है आंगर। मैंने आप लोगों को बताया कि ये कैसे मतलब इनके सामने अगर आ, कोई आंख उठा के ही देख ले, कोई बहस भी कर दे, कोई थोड़ी सी अगर किसी को भूख लगी है और कुछ चुरा के भी वो खा ले सिर्फ अपने पेट के लिए, तो वो उनको गोली मार देते। इतना भयानक इन्होंने किया, इन तीन साल के अंदर लोगों का कत्लेआम किया, बीस लाख लोग मारे इन्होंने। और ये सिर्फ और सिर्फ कम्युनिज्म के ऊपर, अपनी एक आइडियोलॉजी लाने के ऊपर। लोगों, बस वो लोग पूछते थे कि उनका कसूर क्या है और उन लोगों को मार दिया जाता था। इतना घटिया फेस दिखाया गया है कम्युनिज्म। और मुझे दाग देनी होगी कि भाई एंजेलिना जोली जी की, जिन्होंने इतनी हिम्मत कर इन कम्युनिस्ट लोगों की एक असलियत, एक जो घटिया जो चेहरा है वो दुनिया के सामने रखा। और उस वक्त जब ये सब चीज़ें हो रही थी 1975 में, कोई भी देश जो है वो Cambodia के साथ नहीं आया था, क्योंकि एक तो इसने कम्युनिकेशन के सारे रास्ते बंद कर रखे थे, क्योंकि जंगलों में बहुत एक बेसिक, मतलब इसमें इतना एडवांस टेक्नोलॉजी तो थी नहीं, बहुत बेसिक जो था यहाँ पे था, तो इन्होंने कम्युनिकेशन बंद कर रखी थी, बाहर जो वो न्यूज़ जा नहीं पाती थी। और जब गई इसकी तो लोगों के रोंगटे खड़े हो गए थे कि भी क्या हो रहा है वहाँ पे। और चीन इस चीज़ को सपोर्ट कर रहा था, क्योंकि यार चीन तो ऑब्वियसली कम्युनिस्ट देश है, वो एक कम्युनिस्ट, कम्युनिस्ट की तो मदद करेगा ही। अब ये मूवी देखनी इसलिए भी ज़रूरी हो जाती है क्योंकि आपने एक वो शब्द सुना होगा, सॉफ्ट इन्फ्लुएंसिंग। सॉफ्ट इन्फ्लुएंसिंग का मतलब होता है कि आपके मन में धीरे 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 कुछ मूवीज़ के माध्यम में, अब अगर आप बॉलीवुड की कुछ मूवीज़ देखें तो उसके अंदर कैसे भारत के खिलाफ, भारत की जो कुछ अभी हाल फिलहाल में जैसे बेताल ऐसी मूवी आई थी, बेताल थी, हाँ बेताल ऐसी मूवी, या फिर फैम फैमिली मैन ऐसे कुछ करके एक सीरीज आई थी, तो उसके अंदर कैसे लोगों के अंदर एक टेररिज्म के प्रति वहाँ पर प्यार उजागर करने की कोशिश की गई थी और देश के जन, देश की सरकार के खिलाफ, देश की सेना के खिलाफ कैसे जहर घोलने की कोशिश, ये धीरे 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 आपके मन में ये चीज़ें घोलने शुरू करते हैं और आपको पता भी नहीं चलता कि कैसे आप देश के खिलाफ खड़े हो गए। और ये कैसे ये कम्युनिज्म वाले भी जो हैं, कम्युनिस्ट भी हैं, ये भी सॉफ्ट इन्फ्लुएंसिंग का फ़ायदा उठाकर आप लोगों के मन में, आप लोगों को आप लोगों को कैसे बदल देते हैं आपको पता भी नहीं चलेगा। तो ये मूवी जाकर जरूर देखो, आप लोगों को पता चलेगा कि कम्युनिज्म होता क्या है। और मैं एक बात यहाँ पर ज़रूर कहूँगा कि इस मूवी में बहुत कम दिखाया गया है, वैसे इसमें कत्लेआम तो बहुत ज़्यादा है बट इसमें इतना नहीं दिखाया गया, क्योंकि मैंने इसके बारे में जो पढ़ा था कम्युनिज्म, जो Cambodia के अंदर जो इतना बड़ा कत्लेआम हुआ, तीन सालों के अंदर बीस लाख लोग मारे गए। एक एक स्कूल था जिसके अंदर चौदह हज़ार लोगों को लेके गया उनसे ये उगलवाने के लिए कि वो सीआई के लिए काम करते हैं, और उन चौदह हज़ार में से सिर्फ और सिर्फ सात लोग बाहर आए थे। एक इंसान ने जब अपना इंटरव्यू दिया था तो उन्होंने बताया था कि उनके नाखून तक उन्होंने उखाड़े उखाड़ने शुरू कर दिए थे, और जब तक उनको नहीं छोड़ने वाले थे, उनको पता चल गया था कि जब तक अगर ये कबूल नहीं कर लेते कि ये सी आई ए से हैं तब तक उनको नहीं छोड़ा गया। और ये सिर्फ और देख रहे सिर्फ चौदह हज़ार में से सिर्फ और सिर्फ सात लोग ही वापस बाहर निकल पाए। और भारत देश में भी ये कम्युनिस्ट वाले मतलब हैं, बट इतने बड़े पैमाने पर नहीं है, बट हैं। और ये लोगों को बहकाते हैं, गरीब जनता को बहकाते हैं, उनको गवर्नमेंट के खिलाफ खड़ा करते हैं, उनको झूठे सपने दिखाते हैं। मैं एक चीज़ कहूँगा कि देखो यार, अगर आप लोगों को समानता चाहिए, आपको इक्वलिटी चाहिए, तो वो किसी की छीनने से नहीं। आप सोचेंगे कि वो अमीर है, वो अमीर बन गया, उसने लोगों का शोषण किया। ये ये जो चीज़ें होती है ना, आप अपने आलस को प्रमोट करते हो। अगर आपको आगे बढ़ना है तो आपकी जो मेहनत है वही काम आने वाली है। ये नहीं कि आप किसी से छीन कर वो चीज़ें अपने पास लाकर या ये कम्युनिज्म का नारा देकर कि सब इक्वल हैं तब सब में बांटा जाएगा, इन चीज़ों से कोई बराबर नहीं हो सकता। समानता चाहिए तो आपको मेहनत करनी पड़ेगी। और ये कम्युनिस्ट जो है वो भारत में गरीब जनता को भड़काते हैं और खुद ही उस चीज़ का वो फ़ायदा उठाते हैं। ऑब्वियसली अब आपके मन में ये भी आ रहा होगा कि भारत में कौन सी आइडियोलॉजी चलती है, कि भारत में क्या कम्युनिज्म है या कैपिटलिज्म है। कैपिटलिज्म मैं कहूँगा कि एक तरीके से अच्छी चीज़ है एज कंपेयर टू कम्युनिज्म के खिलाफ। और अब भारत की बात करें तो भारत के अंदर सोशलिज्म प्लस कैपिटलिज्म, ये दोनों चीज़ों का एक मिक्स रूप चलता है। अब इन चीज़ों के बारे में हम फिर कभी बात करेंगे। अगर आप लोगों को इसके बारे में कुछ जानना है तो प्लीज़ कमेंट करके मुझे बता देना, मैं वहाँ पर आपका ज़रूर आंसर करूँगा या अलग से कोई सेपरेट वीडियो बनाकर आप लोगों को इसका रिप्लाई ज़रूर दूंगा। बाकी मेरा मेन मोटिव ये है कि आप लोग ये मूवी जाकर ज़रूर देखें। ये नेटफ्लिक्स पर आपको मिल जाएगी, नीचे सबटाइटल भी मिल जाएंगे, तो ये नहीं कि इंग्लिश में है तो वो नहीं देखेंगे, आपको ये मूवी अच्छे से समझ आ जाएगी विद सबटाइटल है यहाँ पर। थोड़ी सी मेहनत करो यार, चीज़ें समझ आ जाएंगी। और देखो कि कुछ लोगों की जो मानसिकता है वो कितनी ख़राब हो गई है, अपनी एक आइडियोलॉजी लाने के लिए वो लोगों का कत्लेआम कर रहे हैं, किस कितने बड़े पैमाने पर 20 लाख लोगों को मार दिया गया। और जब पोल पार्ट से जब ये पूछा गया था कि भाई उनको क्या अफसोस नहीं है, तो उन्होंने उसके मन में बिल्कुल भी मतलब डर नहीं था, उसको अफसोस नहीं था कि उसने 20 लाख लोगों को मार दिया। खैर ये कम्युनिज्म का जो चेहरा है ये मूवी बहुत अच्छे से दिखाने की कोशिश करती है। मुझे लगता है कि इसको थोड़ा सा और होना चाहिए था, बट बहुत अच्छी है, आप जाकर ज़रूर देखना। मेरी तरफ से इस मूवी को मैं देना चाहूँगा nine out of ten sir. अगर किसी ने नहीं देखे तो मैं फिर से रिक्वेस्ट करूँगा कि जाकर देखो यार ये मूवी। आप लोग वैसे भी इन बकवास टट्टी मूवीज़ या सीरीज़ में देखकर अपना टाइम ही ख़राब करते हो। कुछ एक ऐसी मूवी या सीरीज़ देखना शुरू करो जिससे आपकी नॉलेज इन्हेंस हो, आप अपनी जो ज्ञान है वो डेवलप कर सको, उसे बढ़ा सको। खैर बस आज के लिए इतना ही था इस वीडियो में। Thanks for watching this video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।